मुझे आप सब को बताते हुए हर शोड़ा है कि गोरगधाम एक्सप्रेस जिसको हिसार से सिर्षा तक एक्सटेंट करवाने के लिए हमने बहुत प्रयास दी और आप सब लोगों की ये बहुत पुरानी मांग दी बहुत जल्द जो है 14 तारीक को हम जो है इसको हरीचंदी दिखाने जा रहे हैं और मुझे पूरा विश्वाश है कि आप सब इस एतिहासिक शण में मेरे साथ होंगे और वहापर पहुँचेंगे आप सब ने जो भी अपनी इच्छाएं जो भी अपनी मांग जो है वो मेरे सामने रखी है मैंने पूरी कोशिश की है कि बड़ी पंचायत के अंदर उसको पुर्जोर तरीके से रखी है और इसी में आप सब ने ये नोटिस किया होगा कि मैंने अपनी संसदिये शेत्र में जो भी हमारी काम थे उसके लिए सबसे पहला जो मेरा वहाँ पर स्पीश था पार्लिमेंट के अंदर एक जुलाई को उसके अंदर मैंने इस मांग को खाया था के लिए मेरा सुझाव था कि गोरखपुर धाम एक्सप्रेस हिसार में सवेरे दस बज़े आकर खड़ी हो जाती है और शाम को साड़े चार बज़े वापिस जाती है इस गाड़ी का अगर सिरसा तक विस्तार कर दिया जाए क्योंकि सिरसा हिसार से केवल 82 किलोमेटर की दू खड़ बरहे और मैं इस बात के लिए हमारे अधर्नेया रेल मंत्री अश्वनी वैशनोंजी को तहे दिल से धन्यवात करती हूँ और इसके साहँ साहत 14 अब के लिए के लिए हमें समय समय प्रमार दर्शन करते रहते हैं। मुझे उमीद है कि आप सब लोग 14 तारी को दिल्वी स्टेशन पर इस एफिहाशिक स्टेशन के साक्षी बनेंगे बहुत रहते हैं।